तो नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है tyagi sports talk पर। जैसा कि आप सभी को पता है कि एशिया कप को लेकर तरह तरह के कयास लगाए जा रहे हैं टीम इंडिया सिलेक्शन को लेकर। तो यहाँ आज हम बात करेंगे sanju samson को लेकर। क्या sanju samson को टीम इंडिया में मौका मिल सकता है? क्या sanju samson asia cup खेल सकते हैं? अगर एशिया कप खेलेंगे तो उनकी दावेदारी वर्ल्ड कप के लिए और मजबूत होंगी। जैसा कि आपको पता है कि sanju samson को लेकर काफ़ी काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन है। अगर sanju samson के रिकॉर्ड की बात करें हम नंबर चार या नंबर पाँच पर ओडीआई के, तो वो काफ़ी शानदार इनिंग, उनको ज़्यादा मौके नहीं मिले। हालांकि बारह तेरह मुकाबले खेले, लेकिन उन्होंने काफ़ी नाबाद इनिंग गए, काफ़ी फिफ्टी तीन शायद फिफ्टी भी मारी है। उन्होंने एक इनिंग खेली है लखनऊ के ग्राउंड में, जहां पूरी टीम के किसी भी खिलाड़ी से खेला नहीं जा रहा था, वहां sanju samson ने तिरसठ बॉल पर छियासी रन बनाए। और मुझे लगता है कि विकेट कीपर तौर पर के एल राहुल और sanju samson दोनों में टक्कर है। मुझे मान रहा है कि अगर के एल राहुल की वापसी होती है तो टीम इंडिया को एक विकल्प मिल जाएगा विकेट कीपर का, जबकि sanju samson अगर टीम इंडिया में आता है तो एक मजबूत विकेट कीपर मिलेगा। क्योंकि अगर आप रिकॉर्ड देखो के एल राहुल का, तो उनसे वैसी विकेट कीपरिंग नहीं हो पाती जो sanju samson करता है। मतलब कहने का मतलब पार्ट टाइम विकेट कीपर है के एल राहुल। तो टीम इंडिया इतने बड़े इतने बड़े स्टेज पे जा रही है, तो मुझे लगता है कि एक अच्छा विकल्प होना चाहिए विकेट कीपर के लिए। अब sanju samson को लेकर कई कई तरह के कयास लगाए जा रहे हैं, उनमें से ये भी ये भी कयास है कि sanju samson टीम में हो सकते हैं लेकिन प्लेइंग इलेवन में नहीं खेल सकते। कुछ लोग ऐसे बोल रहे कुछ लोग ऐसे बोल रहे हैं कि सूर्या को मौका मिलेगा। अब देखने लायक होगा कि किसको मौका लगे मौका मिले। तो मुझे लगता है कि अगर sanju samson को मौका टीम इंडिया देती है तो एक अच्छा होगा, क्योंकि sanju samson ने ओडीआई में अच्छा किया है। हालांकि उनके पिछले दो तीन टी ट्वेंटी अच्छे नहीं गए, लेकिन ओडीआई उनका लास्ट फिफ्टी था, फिफ्टी वन रन था, काफ़ी तेज़ तर्रार था। और sanju samson के पास एक फिनिशर की काबिलियत है, जिस प्रकार हार्दिक पांड्या के पास फिनिशर की काबिलियत है, तो sanju samson भी चौका फोर मार सकता है। तो मुझे लगता है कि sanju samson डिजर्व करता है टीम इंडिया में खेलना और sanju samson को मौका देना चाहिए। हाँ, मैं sanju samson के एक एक आंकड़े पे बात करता हूँ। sanju samson ने पहला ओडीआई दो हज़ार पंद्रह में खेला एम एस धोनी की कप्तानी में। तो ऐसा होता है कि आपने उस खिलाड़ी को एक मौका दिया ओनली फोर, और एक मैच में तो कोई भी प्रूफ नहीं कर पाता। सचिन तेंदुलकर हो चाहे सुरेश रैना हो, बट एम एस खुद धोनी खुद धोनी जो मतलब क्रिकेट के कप्तानों के बादशाह कहा जाते हैं, उनको देख लो, एक god of cricket Sachin Tendulkar, Suresh Raina जो लेफ्ट राइट कॉम्बिनेशन के लिए फेमस थे टीम इंडिया में। तो मुझे लगता है कि ये खिलाड़ी भी पहले मैच में जीरो पे आउट हुए थे। अगर इनको दोबारा मौका नहीं मिलता तो क्या पता टीम इंडिया आज इतने मुकाम पे होती या नहीं होती। तो मुझे लगता है कि sanju samson डिजर्व करता है, उन्होंने अच्छे रन बनाए, उन्होंने वेस्ट इंडीज़ में अच्छी इनिंग खेली, उन्होंने साउथ अफ्रीका जैसी बड़ी टीम के खिलाफ तिरासी रन बनाए, कोई आसान काम नहीं है। और मुश्किल पिच, लखनऊ की पिच तो आप लोगों को पता है क्या पिच है। और sanju samson के पास हिटिंग पावर है, अगर sanju samson अगर हिटिंग पावर करते रहे तो ऐसा टीम इंडिया में जगह बनाना उनके लिए आसान होगा। और मुझे कुछ अंदरूनी खबर मिली कि sanju samson जो इक्कीस तारीख को इस टीम इंडिया का स्क्वाड आ रहा है उसमें sanju samson को जगह मिलती ही दिख रही है, क्योंकि अगर के राहुल फिट नहीं होते तो sanju samson परमानेंट हंड्रेड परसेंट खेलेंगे एशिया कप और प्लेइंग इलेवन में भी खेलेंगे। अगर यहाँ पर के राहुल फिट होते तो sanju samson टीम में हो सकता है, लेकिन प्लेइंग इलेवन में सेटल करना उनको आसान काम नहीं है, ना सेलेक्टरों का ना बीसीसीआई का। sanju samson के फैन तो ऐसे बोल रहे लगातार कि sanju samson को मौका दो, टीम इंडिया में डिजर्व करता है, इतना अच्छा बंदा है, इतना अच्छा खेला, आईपीएल में भी तीन सेंचुरी लगा रखी है। तो मुझे लगता है कि जो खबर आ रही है हमारे पास उसके अनुसार sanju samson पंद्रह का स्क्वाड, जितने का भी स्क्वाड होगा उसमें जगह बनाती हुई दिख रहे हैं। क्योंकि sanju samson का अगर ओडीआई रिकॉर्ड देखें तो पचपन का एवरेज, और पचपन का एवरेज कोई आसान काम नहीं है। एक बार आप सोच के देखो कि पचपन का मैच, और उन्होंने अच्छा किया है ओडीआई में, वो रुक रुक के भी खेलते हैं और उनके पास हिटिंग काबिलियत है। अगर आपको अच्छा फिनिशर चाहिए तो sanju samson को उठा सकते हो। पहले आपके रोहित हो जाएगा, गिल हो गया, विराट हो गया, उसके बाद सूर्या जो भी खेलेगा, के राहुल वो हो गया, उसके बाद हार्दिक पांड्या, sanju samson, जो भी मतलब अच्छा फिनिशर, रविंद्र जडेजा, तो एक अच्छी टीम बन जाएगी। तो मुझे लगता है कि sanju samson को विकेट कीपर के तौर पर खिलाना अच्छा है, क्योंकि विकेट कीपर के तौर पर के राहुल पूरी तरह फिट नहीं है, क्योंकि वो विकेट कीपिंग कर ही नहीं सकते पार्ट टाइम में। तो मुझे लगता है कि sanju samson डिजर्व करता है और जो न्यूज़ मिली हमको उसके अनुसार sanju samson team india में इक्कीस तारीख को वापसी करते हुए दिख रहे हैं। जो बीसीसीआई की अंदरूनी खबर है, आप मोहर लगा लीजिए इस बात को, सत्तर परसेंट ये बात है कि sanju samson को मौका मिलना जा रहा है। और sanju samson अगर एशियाई कप को अच्छे से बना लेता है तो sanju samson वर्ल्ड कप खेल जाएगा, ये मेरा मानना है। तो मुझे लगता है कि sanju samson डिजर्व करता है एशिया कप खेलने। काफ़ी दिन से टीम इंडिया में लगा, दो हज़ार पंद्रह से, उसके बाद मौके मौके नहीं मिले। हालांकि ओडीआई में उन्होंने अच्छा करके बताया, तो मुझे लगता है कि sanju samson को बड़े प्लेटफॉर्म पर मौका देना चाहिए जिससे वो अच्छे करे। और sanju samson की सबसे बड़ी क्वालिटी फिनिशिंग, आप उसको देख लो, सिक्स है, फोर है, वो आसानी से मार सकता है। और sanju samson team india का एक उभरता हुआ सितारा है, क्योंकि वो आईपीएल इतने सालों से खेला है, वो राजस्थान रॉयल्स की कप्तानी करता है। तो sanju samson के पास हर तरह का शॉट है, वो शॉर्ट बॉल को अच्छा खेलता है। वहाँ बड़े बड़े बॉलर आएंगे पाकिस्तान के, शॉर्ट बॉल फेंकेंगे तो sanju samson अच्छा खेल सकता है, फास्ट बॉल को अच्छा खेल सकता है, स्पिनर को अच्छा खेल सकता है। मुझे लगता है कि sanju samson को hundred percent team India playing eleven में शामिल तो कर सकती है, लेकिन मुझे लगता है कि टीम इंडिया का जो स्क्वाड आएगा उसमें sanju samson को जगह मिलती दिखाई दे रही है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। वंदे मातरम।